नमस्कार शिक्षार्थियों, आज Community Health Training Programme में आप सभी का हम बहुत बहुत स्वागत करते हैं। और जैसा कि आप जानते हैं कि इस कार्यक्रम में अलग-अलग तीन विषयों पर हमने चर्चा की है। तीनों थ्योरी के विषय हमने पढ़े, प्रैक्टिकल इनके सबके अलग-अलग हैं और विशेष रूप से आज हम प्रैक्टिकल पर ही चर्चा करने जा रहे हैं, जो कि आपका रोगों से बचाव एवं आपातकालीन स्थितियों में प्रबंधन, जो आपका प्रैक्टिकल संख्या 451 कोड पर आता है। और जो आज का विशेष रूप से जो टॉपिक है, गिरने, फिसलने या ठोकर लगने आदि की स्थितियों में प्राथमिक उपचार तथा प्रबंधन। तो जैसा कि आप जानते हैं कि ये बहुत ही मामूली सी बात है, लगता है कि अरे गिरने से फिसलने से क्या होता है, ठोकर लग जाने से थोड़ी बहुत चोट लगती है, लेकिन कई बार ऐसी स्थितियाँ आती हैं कि बहुत ही गंभीर स्थिति जो है बन जाती है। और जब बहुत ज़्यादा गंभीर स्थिति बन जाती है तो क्या होता है कि वहाँ पर कई बार लोग दूसरे लोगों की हेल्प करने की मांग करते हैं, यानी दूसरे लोग उनको उठाते हैं। जैसे सपोज चलते चलते कभी मेट्रो स्टेशन से आप उतर रहे हैं तो अचानक सीढ़ियों से फिसल गए, या आप वहीं आसपास कहीं स्लिप कर गए, प्लेटफॉर्म पे आप स्लिप कर गए, कहीं बाहर रोड पर बस पकड़ते में आप अचानक जो है गिर पड़े। तो ये जो अचानक जो चीज़ होती हैं इनको हम इमरजेंसी में डील करते हैं। इमरजेंसी के दौरान जो समस्याएँ आती हैं, चाहे वो गिरने की हो, चाहे फर्श पर पोछा लगाते हुए फिसलने की हो, कई बार हमारे जो बाथरूम है वहाँ पर भी हम फिसल जाते हैं, ठोकर लग जाती है कई बार चलते फिरते। तो इन स्थितियों में होता क्या है कि जो हमारी कई बार तो जो हमारी हड्डियाँ हैं उनमें हल्का फुल्का फ्रैक्चर भी आ जाता है या फिर छोटा मोटा वाल आ जाता है, तो कहते हैं कि फ्रैक्चर हो गया, बहुत हल्का सा कुछ इसमें आया है। लेकिन कई बार जो स्थिति है वो इतनी नाजुक होती है कि ना तो हड्डियाँ हमारी टूटती हैं, ना ही किसी तरह का कोई फ्रैक्चर आता है, लेकिन फिर भी चोट लगती है और वो धीरे-धीरे उसमें लाल हो जाती है, सूजन आ जाती है, जिसको हम मोच कहते हैं ख़ासतौर से। तो होता क्या है, यदि हम इसको साइंटिफिक तरीके से हम बातचीत करें कि मोच में मोस्ट प्रॉब्ली जो हमारी मसल्स हैं उस स्थान पर वो या तो फट जाती हैं या उनमें किसी तरह की क्रैंक आ जाती है, टूट जाती हैं, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा पीड़ा होती है और वो असहनीय दर्द होता है जिसको हाथ लगाने तक नहीं देते हम उस पर्सन को जो हमारी सहायता करना चाहता है। तो आइए हम इस पर क्या प्राथमिक उपचार करें। तो ये कार्यक्रम सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे वो हेल्थ वर्कर्स हैं, चाहे वो जनरल लोग हैं, तो सभी को जानना चाहिए। और हेल्थ वर्कर्स को ख़ासतौर से इसलिए जानना चाहिए क्योंकि ऐसे समय में जो प्राथमिक उपचार और प्रबंधन का काम है वो ख़ासतौर से हेल्थ वर्कर्स का है। तो हमारे साथ हैं डॉक्टर निधि गर्ग, मैं उनका स्वागत करता हूं स्टूडियो में। एक्सपर्ट के रूप में हमारे साथ में हैं डॉक्टर निधि।
बहुत बहुत नमस्कार आपका और स्वागत है आपका।
नमस्कार। धन्यवाद।
डॉक्टर निधि जी, सबसे पहले तो गिरने और फिसलने की जो घटनाएँ होती हैं मोस्ट ऑफली, इस पे हम प्रकाश डालना चाहेंगे कि किस तरह से घटनाएँ होती हैं।
हाँ जी, जैसे आपने इंट्रोडक्शन में बताया कि हम रोज़मर्रा में देखते हैं कि कई बार हम गिर जाते हैं या फिसल जाते हैं, तो इसके लिए बहुत सारी परिस्थितियाँ हो सकती हैं। जैसे मान लीजिए कोई बहुत तेज़ी से, जल्दी से हड़बड़ाहट में भागता हुआ जा रहा है, किसी को लेट हो रहा है, सीढ़ियाँ बहुत जल्दबाजी में उतर रहा है या चढ़ रहा है, ध्यान नहीं दिया, कोई ऊंचा नीचा रोड है या फ़र्श आ गया है, आपका आपने ध्यान नहीं दिया, वहाँ पे लिखा हुआ है कि फ़र्श गीला है, यहाँ पर ना चलें, तो आप फिसल जाते हैं। या कोई आपने ध्यान नहीं दिया, रस्सी आगे रखी हुई है या उसमें आप उलझ के गिर पड़ते हैं। सीढ़ियों पे कोई काम कर रहा है तो ध्यान ना होने से या कुछ कंडीशंस कई बार ऐसी हो जाती हैं परिस्थितियाँ कि व्यक्ति जो है सीढ़ियों से गिर जाता है। तो इस तरह से बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि जिसमें व्यक्ति गिर भी सकता है, फिसल जाता है या ठोकर लग जाती है। तो कभी वो चीज़ें जो हैं बहुत ज़्यादा सिर्फ चोट लग गई हल्की सी, खाल में छिल गया या घाव हो गया, कई बार बस छोटी मोटी चोट लग के रह जाती है। और कई बार ही क्या होता है कि गिरने से या वहाँ पे कोई नुकीली चीज़ पड़ी है वो आपके हिस्से में लग गई तो घाव बन जाता है या हड्डी टूट सकती है या फिर आपको मोच आ सकती है या मांसपेशियों में खिंचाव हो सकता है। जैसे साइकिल कोई चला रहा है या स्कूटर चला रहा है कोई तो आगे ध्यान नहीं रहा, आ, कोई अचानक से कोई पशु आ जाता है, कई बार उसको बचाने के लिए आप ब्रेक लगाते हैं तो गिर जाते हैं बैलेंस बिगड़ने की वजह से, या कोई पत्थर आ गया उसकी वजह से आपका बैलेंस बिगड़ गया तो आप गिर गए। तो ज़रूरी नहीं है कि हर बार आपकी आ, कोई बहुत गंभीर चोट लगे, मोच भी आ सकती है, लेकिन मोच भी आपका हड्डी टूटने जित, जितना ही गंभीर परिणाम होता है, बल्कि उसमें व्यक्ति ज़्यादा असहनीय महसूस करता है क्योंकि उसमें दर्द बहुत ज़्यादा होता है, वो हिल नहीं पाता है।
जैसा ही उसका प्रभाव है, बिल्कुल
तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान देना चाहिए। और बच्चों में भी जैसे बच्चे साइकिल चलाना सीखते हैं तो साइकिल से गिर जाते हैं या खेलते खेलते गिर गए, एक दूसरे के ऊपर गिर गए, तो ये सारी चीज़ें भी जो हैं हमें ध्यान रखना है कि गिरने, फिसलने या ठोकर लगने से भी चोट लग सकती है।
लग जाती है।
हाँ जी।
तो प्राथमिक चिकित्सा के जो उद्देश्य हैं, ये पहले तो जो हमारे हेल्थ वर्कर्स हैं उनको पता होना चाहिए, और ये हमने कई बार जिक्र भी किया है, कई बार बताया है इनको, तो मुझे लगता है कि सबको पता होगा। सबसे पहला जो उद्देश्य है हमारा कि पीड़ित की जान को बचाना है किसी भी तरह से, एक मेन उद्देश्य ये हमारा है।
हाँ जी।
और जो उसकी हालत अधिक से अधिक ना बिगड़ जाए तो जैसी हालत है उसकी उससे बाहर निकालना है, और जो तबीयत में सुधार उसकी कैसे लाएं इस पर हमें काम करना है। तो ये प्राथमिक चिकित्सा का जो है ये मुख्य उद्देश्य है, इसको हमें विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। जहाँ तक बात हम करते हैं कि गिरने फिसलने की जो विभिन्न परिस्थितियाँ हैं, जैसा कि डॉक्टर निधि जी ने अभी आपको बताया, तो ये कहीं भी किसी भी वक्त होती हैं और ये सब अचानक होता है। ये ऐसा नहीं कि इसके लिए कहीं से कोई अलग से कि नहीं आज हम गिरने वाले हैं, ऐसा कहीं नहीं होता। तो जैसे मोबाइल लेके चल रहे हैं, कई बार लोग चलते हैं, मोबाइल देखते जा रहे हैं, अचानक ठोकर लगी। प्लेटफॉर्म पे चल रहे हैं या सीढ़ियों से उतर रहे हैं, मोबाइल पर ध्यान गया, अचानक फिसल गए सीढ़ियों से। तो इस तरह के जो केसेस आप देख सकते हैं कि किस तरह से ये पिक्चर्स में दिखाया हुआ है। आप देखेंगे कि किस तरह से एक पर्सन जो है ये गिरे हुए पड़े हैं। इनको जी बिल्कुल, हाँ, या फिर मतलब अचानक
सीढ़ियाँ उतरते हुए गिर गए हैं, काम करते हुए कोई गिर गया है कहीं साइड से या किसी चीज़।
कई बार जो पानी जो पड़ा है उसकी वजह से जो फिसलन हो जाती है उससे भी बहुत तेज़ी से लोग गिर जाते हैं। कई बार क्या होता है कि हम ध्यान नहीं देते और ये हमारे सभी आम नागरिकों का भी कर्तव्य है कि कभी भी रोड पर या रास्ते में किसी तरह की गंदगी न फैलाएं और ख़ास तौर से केले के छिलके या इस तरह की कोई फिसलन वाली चीज़ हम कभी रोड पर न डालें, क्योंकि इससे कई बार एक्सीडेंट होने का ख़तरा रहता है और सामान्य आदमी तो बहुत तेज़ी से गिरता है यदि उसका पैर जो है छिलके पर पड़ जाता है। या कई बार जैसे वायर फैली हुई है, ध्यान नहीं दिया, कई बार वायर जो लोग लगा रहे हैं वही लोग जो है उस वायर से फंस करके गिर जाते हैं। तो ये सभी को ध्यान देने की आवश्यकता है। इन परिस्थितियों में निश्चित रूप से बहुत ज़रूरी है कि हम पहले तो ध्यान दें। यदि नहीं ध्यान दे पाते हैं तब फिर आगे जो होता है उसके लिए हमें तैयार भी होना चाहिए। बच्चों में गिरने की स्थितियाँ खासतौर से देखी जा सकती हैं और बच्चों की जो स्थिति है वो ज़्यादा सेंसिटिव होती है। मैं समझता हूँ कि डॉक्टर निधि के पास में बहुत सारे ऐसे केसेस आते हैं जिसमें कि छोटा सा बच्चा है, दूध पीते पीते इधर उधर भागने लगा और वो फिसल गया, या फिर छोटे छोटे बच्चे खेलते में गिरते हैं, साइकिल चलाते में गिरते हैं। तो ये कई बार बहुत गंभीर घटनाएँ होती हैं। तो डॉक्टर निधि, आप कैसा मतलब आपका एक्सपीरियंस है इस मामले में जब आपके यहाँ पर ये लोग आते हैं?
हाँ जी, एक्चुअली बच्चों का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा चंचल होते हैं, वो ज़्यादातर आपकी बातें नहीं सुनते हैं। तो बच्चों के लिए आपको अलग से ध्यान रखना पड़ता है। जब बच्चे गिर जाएं या उनको चोट लगती है तो सबसे पहले बच्चों को सांत्वना देनी चाहिए रोने से उसको, कि रोता है तो भी डांटना नहीं चाहिए कि कैसे गिर गए या ऐसे क्यों कर रहे थे आप, आप मना करते हैं फिर भी आप करते हो। तो सबसे पहले
निधि जी, यहाँ ये बहुत इंटरेस्टेड बात आपने जो बताई कि मतलब डांटना नहीं चाहिए। अक्सर देखा कि जब कोई बच्चा गलती करता है तो पेरेंट्स जो है उसको डांटते पहले हैं, तो ये हमारी सबकी ड्यूटी बनती है।
पहले डांटते पहले, संभालते बाद में।
जी बिल्कुल, तो डांटना बिल्कुल नहीं चाहिए, बिल्कुल आपने ठीक कहा जी।
हाँ जी,
और
कि बच्चे को सबसे पहले संभालें, उसको देखें कि कोई गंभीर चोट तो नहीं है, क्योंकि ये सारी चीज़ें हम बाद में भी देख सकते हैं, उसको समझा सकते हैं। सबसे पहले हमें अपने बच्चे को देखना है कि उसको कोई गंभीर चोट तो नहीं लगी है, छोटी मोटी खरोंच आई है या कुछ है, तो आप उसको डेटॉल को पानी में घोल करके उसको वहाँ उस जगह को साफ़ कर दें और कोई बैंडेज वगैरह लगा दें, वहाँ पे बैंडेड लगा दें। या फिर अगर आपके पास सोफ्रामाइसिन है या घर में अगर वैसे भी आपके पास कोई चीज़ रखी हुई है, क्रीम वगैरह कुछ है तो वो आप उसको लगा करके सांत्वना दे सकते हैं बच्चे को कि जल्दी ठीक हो जाएगा। और बच्चों में चोट बहुत जल्दी ठीक हो जाती है तो इसलिए अगर सुपरफिशियल है, ऊपर ही चोट लगी है तो इतना घबराने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, जहाँ बच्चों में हड्डियों की बात आती है तो बच्चों की हड्डियाँ बहुत लचीली होती हैं, तो उनमें फ्रैक्चर इतनी आसानी से नहीं दिखता है, लेकिन हड्डी उनकी मुड़ जाती है, जैसे हम ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर कहते हैं। जैसे एक नाजुक सी डंडी अगर हम लें, हरे रंग, हरी जो होती है, सूखी हुई जो नहीं है, मुड़ जाती है जैसे वो, तो ऐसे बच्चों की हड्डियाँ भी मुड़ जाती है, लेकिन वो बहुत पेनफुल होता है। तो ये सब चीज़ें भी आपको ध्यान रखनी है कि उस समय बच्चे को कैसे हड्डी को सेट करके तुरंत डॉक्टर के पास लेके जाया जाए ताकि उसका जल्दी से जल्दी उपचार किया जा सके।
डॉक्टर निधि, यहाँ आपने दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट बताई देखिए, और मैं समझता हूँ कि ये सभी को जानना भी चाहिए क्योंकि हर घर में बच्चे होते हैं।
हाँ जी। हम्म। हाँ जी।
एक तो बच्चों में जो चोट लगती है वो सेल्फ हीलिंग उनकी बहुत तेज़ी से होती है, तो वो जल्दी से हील हो जाती है।
हम्म। हाँ जी।
दूसरा आपने बताया कि बच्चों की हड्डियाँ जो हैं वो लचीली होती हैं, तो लचीली होने की वजह से होता क्या है मोस्ट प्रॉब्ली कि हड्डियाँ मुड़ जाती हैं, लेकिन उसके बाद भी अपने प्लेस पर जो है वो वापस आ जाती हैं।
हम्म हम्म। हम्म।
तो ये दोनों चीज़ें हमें ध्यान रखनी चाहिए और हमें घबराना नहीं चाहिए, और हमें मोस्ट प्रॉब्ली यदि आवश्यकता है तो इमीडिएटली हमें डॉक्टर से कंसल्ट भी करना चाहिए। लेकिन यदि छोटी मोटी चोट है तो हम उसे घर पे, जैसा कि आपने बताया चोट लगी है, हल्का फुल्का कहीं ब्लड कहीं निकलने की संभावना दिख रही है या थोड़ा सा उसका चोट लगी है तो उसके हल्का सा घाव सा महसूस हो रहा है, तो उसको आप साफ़ करें गर्म पानी से और ठीक से उसमें डेटॉल से उसको फिर ठीक से साफ़ करें। साफ़ करना बहुत ज़रूरी है ताकि कोई भी इन्फेक्शन उसमें ना हो।
इन्फेक्शन ना हो। हाँ, बच्चे को आप हल्दी का दूध भी दे सकते हैं क्योंकि हल्दी एक बहुत अच्छी एंटीसेप्टिक है और एंटी हीलिंग भी बहुत अच्छा करती है, तो आप बच्चे को हल्दी का दूध दे सकते हैं उस समय पे।
जी, ये ये कंसेप्ट जो है आपने बहुत ठीक बताया कि हल्दी का जो दूध है वो मतलब बहुत फ़ायदेमंद है और हल्दी एंटीबायोटिक के रूप में भी काम करती है।
हम्म। हाँ जी। हाँ जी।
तो ये हम आसानी से कर सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। और जो अगर हम ये देखें कि हो क्या सकता है गिरने आदि से बच्चों के साथ यदि हम बड़ों में भी देखें तो क्या-क्या हो सकता है। ये एक तो मोच आ सकती है, यदि आप गिरे हैं तो मोच आ सकती है, खिंचाव आ सकता है संधि में या आपकी मांसपेशियों में, हड्डी आपकी टूट भी सकती है यानी फ्रैक्चर हो सकता है।
मांसपेशियों में हम्म, हाँ। और जो
और यदि चोट लगी है मतलब इंजरी है तो निश्चित रूप से ब्लड भी निकल सकता है। तो ये चार पांच चीज़ें हैं। अभी ये सारी चीज़ें हैं, हमें ध्यान रखना पड़ेगा कि यदि खून बह रहा है तो सबसे पहले तो खून को रोकने का प्रयास हमें करना है। और स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं को, जैसे कि पहले हम दूसरे वीडियोज़ में हम बता भी चुके हैं कि खून रोकने के लिए उन्हें सबसे पहले प्रयास करना चाहिए। और सामान्यतः एक कोई भी कपड़ा जिस समय, क्योंकि फर्स्ट एड के समय यदि कोई हमारे पास पट्टी नहीं है या कोई ऐसी चीज़ नहीं है तो साफ़ कपड़ा होना चाहिए, रुमाल हो सकता है, आप सूती कपड़ा हो, रुमाल आपका हो सकता है, आपका टावल या आपका ये अंगोछा, इस तरह की जो वस्त्र हैं इनका हम उपयोग करें सूती कपड़ों का, तो आसानी से हम उस जगह बांध करके ब्लड का बहना रोक सकते हैं।
सूती हो तो ज़्यादा अच्छा है।
दूसरी बात है, यदि हड्डी फ्रैक्चर हुई है तो उसका ध्यान रखना है कि हड्डी फ्रैक्चर के समय समझिए कि वो पेशेंट जो है उसको टच भी नहीं करने देता है, उसे असहनीय पीड़ा होती है। तो उस समय हमें उसका ध्यान रखना है कि जो भी अंग प्रभावित है उस अंग को सीधा करने का कोशिश करें बहुत ही सावधानी से, और उसको इस तरह से रखें जिस तरह से कि रोगी को आराम मिले, मूवमेंट बहुत ज़्यादा उसमें ना हो, बिल्कुल स्टेबल करें।
हाँ, उसमें मूवमेंट ना हो, स्टेबलाइज हो बिल्कुल। हाँ जी।
अब जो मेन चीज़ है, खिंचाव आ गया है मांसपेशियों में या मोच आ गई है। यदि मोच आ गई है या खिंचाव आ गया है, इस तरह की चीज़ें हैं, तो इसके लिए हम देखें हमारी जो जहाँ भी जो भी अंग प्रभावित होता है ना, तो वो उसमें सूजन आने लगती है, बढ़ने लगती है सूजन, और लाल हो जाता है वो स्थान, अलग ही दिखाई देने लगता है। तो हम उसमें ज़्यादा हिलाएँ डुलाएँ नहीं, और उसको किस तरह से हमें ट्रीट करना है, डॉक्टर निधि आप इसके बारे में पहले बताएं थोड़ा सा।
पहले देखते हैं कि मोच के लक्षण क्या-क्या रहते हैं। तो मोच वाली जगह पे आप देखेंगे कि जो मोच है ज़्यादातर जो आपके जॉइंट्स होते हैं उन जगह पर आपकी मोच आती है, जैसे आपकी कलाई में आ गई या टखने में आ गई, घुटने में है। तो इस तरह से जो संधि वाले आपके जो जॉइंट्स हैं वहाँ पर मोच ज़्यादा आती है कि जो आसपास के आपके लिगामेंट्स हैं, टेंडन्स हैं, वो मुड़ गए हैं या उनमें कुछ खिंचाव आ गया है तो आपकी मोच आ गई है। तो मोच वाली जगह में आपको एक तो दिखाई देगा कि उसको असहनीय पीड़ा हो रही है, वहाँ पर सूजन आ गई है। आप वहाँ पर अगर उस हिस्से को टच करके देखेंगे तो वहाँ पर आपको गर्म महसूस होगा, वहाँ पर लालिमा आ जाती है। तो ये कुछ जैसे हड्डी में क्या होता है कि हड्डी में तो वहाँ पर अगर टूट गई है पेशेंट की तो आपको हाथ भी नहीं लगाने देगा, वहाँ पे तुरंत इतनी सूजन आ जाती है और दर्द उसको बहुत ज़्यादा होता है वहाँ पर। तो वो सारी चीज़ें मोच में थोड़ा सा आपको डिफ्रेंशिएट हो जाएगा कि, लेकिन कई बारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि आपको थोड़ा सा मुश्किल होता है कि मोच आई है या फिर हड्डी टूटी है, तो वो चीज़ें आपको धीरे-धीरे एक्सपीरियंस से आ जाएंगी। लेकिन आपको उस समय पे उसको प्राथमिक उपचार देना बहुत ज़रूरी है कि पेशेंट को आपको स्टेबल करना है, उसको दर्द कम करना है और उसको तुरंत डॉक्टर के पास चिकित्सा के लिए रेफ़र करना है। तो उसमें हम मोच में क्या करते हैं, आप
मोच के जो लक्षण है यदि हम उसकी बात करें पहले, तो सामान्य रूप से घुटने, टखने, कलाई, अंगूठे आदि में यदि मोच आई है तो हम इसको आसानी से देख सकते हैं। कई बार यही चीज़ें ज़्यादातर गिरने के समय पे प्रभावित होती हैं, या तो हमारा घुटना या टखना, कलाई, अंगूठे या हमारे पैर, पंजे, ये सब चीज़ें जो है ज़्यादा प्रभावित होती हैं। और प्रभावित जोड़ जो है, जहाँ भी संधि है उसके आसपास दर्द बहुत असहनीय होता है।
और हम ये भी देखें कि यदि हम उस पर, जैसे किसी के पैर में मोच आ जाती है और हम चलना चाहते हैं तो फिर वो चला नहीं जाता। दो तीन लोग फिर उनका सहारा लेते हैं या उनके कंधे पर हाथ रख करके धीरे धीरे करके एक पैर से एक पैर प्रभावित है हमारा तो दोनों पैर प्रभावित हैं तो दोनों पैरों को हमें बस ऊपर उठाए रहते हैं, तो बहुत असहनीय पीड़ा होती है। और एक पहचान और है कि सूजन आने लगती है उस स्थान पर, आ, हल्का सा लालिमा आ जाती है या कई बार नीला पड़ जाता है। नीला क्यों पड़ जाता है? क्योंकि वहाँ का जो ब्लड है, वहाँ जो मसल्स हैं, वहाँ सेल्स हैं, वो डाइज हो जाती हैं और जो ब्लड है वहाँ जमा हो जाता है।
वो जमा वहाँ जमा हो जाता है।
तो छूने पे बहुत ज़्यादा दर्द होता है और यदि प्रभावित हिस्से को थोड़ा सा भी हम टच करते हैं तो हमें त्वचा को ऐसा लगेगा कि वो गर्म हो गई है। तो ये लक्षणों के आधार पर हम पहचान सकते हैं कि किस तरह की समस्याएँ आई हैं। और मांसपेशियों में यदि खिंचाव आ गया है तो टांगों और पीठ में ये इस तरह का खिंचाव है या जांघ या पीठ के निचले हिस्से में कहीं मांसपेशियों में खिंचाव है तो वो भी हम आसानी से देख सकते हैं। आ, कई बार ये समस्या आती है कि सूजन है या नील पड़ा हुआ है, लालिमा है, तो आसानी से हमें समझ आ जाता है। लेकिन यदि ऐसा नहीं है तो हमें केवल तब पता चलता है जब वहाँ वो प्लेस जो है भाग शरीर का वो सूजन में आने लगता है। तो ऐसी स्थिति में हम मांसपेशियों को आराम देने की कोशिश करें, ये सबसे बड़ी बात है इसमें। जी निधि जी।
हाँ जी, तो इसमें हमारा जो चिकित्सा सिद्धांत बोले हम प्राथमिक उपचार का जो सिद्धांत है, सबसे पहले यही है कि हम प्रभावित हिस्से को आराम दें, उसको रेस्ट करें, कि उसको स्टेबल करें, इमोबिलाइज करें ताकि उसमें ज़्यादा मूवमेंट ना हो।
हाँ, यहाँ निधि जी एक चीज़ और बताना आवश्यक मैं समझ रहा हूँ कि ये चीज़ तो हमने बताई जबकि कम चोट लगी है या बहुत सामान्य सी बात है, लेकिन पीड़ा बहुत ज़्यादा हो रही है और जो पेशेंट है वो बता देता है कि मतलब मुझे ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन हाँ मेरे पैर में, हाथ में या जो भी भाग में चोट लगी है उसमें दर्द ज़्यादा हो रहा है और चलना मुश्किल हो रहा है या फिर उस हाथ को उठाना मुश्किल हो रहा है।
हाँ जी सर। हम्म। हम्म।
लेकिन यदि कहीं स्थिति इस तरह की हो कि व्यक्ति जो है या पीड़ित व्यक्ति बेहोश हो, उसको होश में लाने की कोशिश करनी पड़ेगी पहले हमें।
हाँ जी, ये बहुत ज़रूरी है कि यदि व्यक्ति बेहोश हो जाता है गिरने से या फिसलने से, क्योंकि अचानक से कोई गिरा है, शौक में भी जा सकता है कि क्या हुआ है, तो व्यक्ति बेहोश भी हो सकता है।
बिल्कुल बेहोश हो सकता है। और यदि हड्डी टूट गई है तो उसको भी हम, चूँकि हेल्थ वर्कर का काम सबसे पहले वहीं आता है, तो ये हमें जानकारी होती है।
हम्म।
एनाटॉमी फिजियोलॉजी इसलिए पढ़ाई जाती है ताकि वो उस भाग को समझें, उस जगह की जो हड्डियां हैं उनको समझें और उसको सीधा करें, दर्द को कम करने की कोशिश करें, इस तरह से रखें कि वो उसमें मूवमेंट ज़्यादा ना हो।
हाँ। हम्म। हम्म।
और जितना जल्दी हो सके घायल व्यक्ति है तो उसकी फर्स्ट एड दे करके, यानी उसके ब्लड को रोक करके और भी जो भी कुछ दे सकते हैं हमारे पास जो अवस्था है, इमीडिएटली हम उसे अस्पताल पहुंचाएं, जो भी नज़दीक अस्पताल है वहाँ रेफर करें।
रेफर।
तो ये प्रबंधन सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। अब बात हम करते हैं, जैसा कि आप अभी हमें बता ही रहे थे कि मोच के संदर्भ में या दर्द हो रहा है तो हम क्या करें, इसकी हम बात कर रहे थे। जी।
हाँ जी, तो सबसे पहले जैसे आपने बताया कि पेशेंट को जो भी प्रभावित हिस्सा है उसको हमें आराम देना है कि उसमें ज़्यादा से ज़्यादा मूवमेंट ना हो पाए, कम कि बिल्कुल स्थिर वो हिस्सा रहे ताकि उसमें मूवमेंट ना हो, तो मूवमेंट नहीं होगी तो दर्द भी कम होगा। तो हमें सबसे पहले कोशिश तो यही करनी है कि उसे हिस्से को आराम देना है। दूसरा, यदि मोच आ गई है तुरंत हम एक आइस पैक बना सकते हैं और उसकी वहाँ पे सिकाई कर सकते हैं ताकि उस हिस्से को थोड़ा सा आराम मिल जाए। तो आपको ये ध्यान रखना है कि अगर आपके पास आइस पैक जैसे आजकल मार्केट में मिलते हैं वो आपके पास अवेलेबल नहीं है, उपलब्ध नहीं है, तो आप किसी भी कपड़े में, पतले सूती कपड़े में डाल करके आइस पैक बना सकते हैं, तौलिए में लपेट सकते हैं बर्फ़ के टुकड़ों को और प्रभावित हिस्से की सिकाई कर सकते हैं। ये ध्यान रखना है कि आपको बर्फ़ को सीधा त्वचा पर नहीं रखना है, उससे क्या है कि वहाँ की त्वचा जो है जलने का डर रहेगा या फिर वहाँ पे सेंसेशन जो है ख़त्म हो जाएगी तो मरीज़ को पता नहीं चल पाएगा, ना आपको पता चल पाएगा। तो जो बर्फ़ है आप स्लाइड्स में देख सकते हैं कि कैसे सिकाई करनी है, या जैसे उसमें आप आइस पैक जो है कोहनी पे है, टखने पे है या कंधे पे है, तो आप उसको आप देख सकते हैं कि कैसे आइस पैक को रखना है, कैसे सिकाई करनी है। तो ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है।
यहाँ जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ है हम देख रहे हैं इसमें जो प्राथमिक उपचार की पिक्चर्स हैं, इसमें कुछ बहुत आसानी से हम देख सकते हैं। कुछ ऐसे भाग हैं जैसे कहीं हमारे टखने में दिखाई दे रहा है या हमारे पैर में दिखाई दे रहा है, पैर के नीचे एड़ी में दिखाई दे रहा है, हमारे हाथ में दिखाई दे रहा है, शरीर के किसी भी भाग में इस तरह की समस्या हो सकती है। तो सबसे बड़ी चीज़ है कि सूती कपड़ा कोई भी जो भी हमें लगे जहाँ उस समय हमारे पास अवेलेबल हो, और बर्फ़ की व्यवस्था हमें करनी पड़ेगी। मेरे को ध्यान है कि एक छोटा सा एक्सपीरियंस मैं बताना चाहूँगा यहाँ पर कि अभी एक हमारे ऑफिस में ही एक हमारे स्टाफ हैं, वो किसी मेट्रो स्टेशन पे अभी गिरे थे और यहाँ तक वो जैसे तैसे करके किसी ऑटो के द्वारा यहाँ तक पहुँचे ऑफिस तक, और इमीडिएटली उनका जब हमने देखा उनके पैर में बहुत बड़ी सूजन आ रही थी टखने के नीचे, तो हमने बर्फ़ का पानी अवेलेबल था उस समय, और क्योंकि बर्फ़ तो थी नहीं सीधी सीधी, तो हमने वो मंगा करके सूती कपड़े के साथ में उसमें पानी में उसको बार बार कपड़े को भिगोया और धीरे धीरे करके उस पैर के हिस्से की सिकाई की। बाद में बर्फ़ की अवेलेबिलिटी हुई तो हमने बर्फ़ को सूती कपड़े में लपेट करके धीरे धीरे उसकी सिकाई की। तो उससे इमीडिएटली जो असर पड़ता है, एक तो दर्द कम होता है, दूसरा जो वहाँ पे मसल्स हैं टूट फूट हो गई है उनकी जो है मरम्मत हो जाती है, और जो ब्लड का हमारा सर्कुलेशन है उस पर क्या प्रभाव पड़ता है निधि जी?
हाँ जी, जो सर्कुलेशन वहाँ पे रुक गया है वो थोड़ा सा फ्लो होना शुरू होता है और आपका जो ब्लड अगर ब्लड ज़्यादा वहाँ पर फैल गया है या फैल रहा है तो वो रुक जाता है, क्योंकि जो आपकी बर्फ़ होती है, अगर मान लीजिए अंदर कोई आर्टरी रप्चर हो गई है, कुछ है, तो उसको कंस्ट्रिक्ट कर देता है। तो आपका जो अंदर का ब्लड है वो इमीडिएटली जो है बहना रुक जाता है। तो इस वजह से भी आपको दर्द में आराम आ जाता है।
तो ये बहुत इम्पोर्टेंट बात है कि उस समय हम किसी तरह से, अच्छा लोग अक्सर ये करते हैं, इसमें ये हमें ध्यान रखने की बात है कि उस समय उस प्रभावित हिस्से की गर्म चीज़ से सिकाई कर देते हैं, इमीडिएटली जेल लगाते हैं, जो कि बिल्कुल ठीक नहीं है। हमें इस समय ठंडे से ठंडे या बर्फ़ हमें मिल जाती है तो वो तो सबसे ज़्यादा बेहतर है, उसके साथ हम सिकाई करें उस प्रभावित भाग की, तो निश्चित रूप से सूजन कम होगी और हमारा दर्द जो है वो कम होता है। और उसके बाद फिर सामान्य होने के बाद में हम उस भाग की बेशक कोई जेल या इस तरह की जो भी चीज़ आती हैं आजकल स्प्रे कर सकते हैं और उस प्रभावित भाग का दर्द जो है वो धीरे धीरे कम हो जाता है। और इस पर निधि जी एक चीज़ और है, दबाव डाल करके पट्टी बांध दी जाए तो उसका क्या प्रभाव रहता है?
हाँ जी। हाँ जी, एक जैसे हिस्सा आपने स्टेबलाइज़ कर लिया है, थोड़ा सा दर्द कम हो गया है, तो पेशेंट को सहारा देने के लिए आप प्रभावित हिस्से में प्रेशर बैंडेज भी कर सकते हैं। तो जो आपकी क्रेप बैंडेज होती है, गरम पट्टी जिसे आप बोलते हैं, तो उसकी अगर आप हिस्से पे बाँध देंगे तो एक तो उसको वहाँ पर सपोर्ट मिल जाता है हिस्से को, और दूसरा ये गर्माई, जैसे ठंडी हमने सिकाई कर दी, उसके बाद गर्माश से जो आप आसपास की मांसपेशियाँ हैं उनको भी आ, आ, सब आराम मिल जाता है।
आराम मिल जाता है।
तो और जो पेशेंट है वो थोड़ी देर के लिए अपने काम करने में आ, सक्षम हो जाता है, तो वो डॉक्टर के पास आराम से जा सकता है।
बिल्कुल।
तो ये सारी चीज़ें भी हमें ध्यान रखनी है। तो कुछ हम तरीके दिखा रहे हैं कि प्रेशर बैंडेज, लेकिन हाँ इसमें ये ध्यान रखना है कि जो हम प्रेशर बैंडेज बांधेंगे, दबाव के साथ जो हम पट्टी बांधेंगे, वो इतना अधिक दबाव ना हो या इतनी कस के ना बांधें कि वहाँ का खून का दौरा ही रुक जाए, वहाँ की सप्लाई रुक जाए। तो ये सारी चीज़ें भी हमें ध्यान देनी है। तो देखते हैं कि कुछ मेथड्स कौन-कौन से हैं कि कहाँ-कहाँ हमें पट्टी बांध सकते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं इसमें कि घुटने पे आप बांध सकते हैं, टखने पे बांध सकते हैं, तो या कलाई पे आपकी चोट लगी है तो उस पे आप बैंडेज बांध सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो भी आपके जोड़ को जो है सपोर्ट करती हैं, आराम देने में आपको सहायता करती हैं।
यहाँ जैसा कि ये पिक्चर के माध्यम से हम देख रहे थे, ये ऐसे भाग हैं जिनमें कि आसानी से पट्टी बांधी जा सकती है और सबसे ज़्यादा गिरने से ये प्रभावित होते हैं।
जी।
या तो हमारे पैर हैं, ये सबसे ज़्यादा प्रभावित होते हैं, इसमें नीचे पंजे से लेकर के और हमारे घुटने तक का भाग जो है ख़ासतौर से ज़्यादातर प्रभावित होता है।
हम्म।
या फिर कई बार हमारे जब हम गिरते हैं तो हम हाथों का भी सहारा लेते हैं, गिरने से पहले रोकने के लिए हम कोशिश करते हैं अपने प्रोटेक्शन के लिए, तो उस दौरान हमारे हाथ भी काम करते हैं।
हाँ जी।
तो कई बार हाथ भी जिस तरह से रखते हैं, चूँकि इमरजेंसी है वहाँ तो ये तो देखना तो है नहीं कि हाथ कैसे रखना है, अब वहाँ तो हमें अपने आप को किसी भी तरह से सेव करना है।
हम्म।
तो जैसे हाथ रखते हैं तो हाथ कई बार ऐसे होता है, कई बार मुड़ जाता है, कई बार किसी और स्थिति में चला जाता है।
मुड़ गया। हाँ, कई बार हाथ के साथ कोहनी भी लग जाती है।
बिल्कुल बिल्कुल। तो इस तरह की चीज़ें जो होती हैं तो उससे हमारे हाथ भी प्रभावित होते हैं।
बहुत कम चांसेस होते हैं कि बॉडी के अन्य भाग जो है जहाँ पर कि इस तरह की मोच की कहीं कंडीशन होती है। कई बार ये देखा गया है कि यह सीढ़ियों से ज़्यादा ऊपर से गिरते हैं तो गिरने से कई बार हमारी बैक में भी चोट लग जाती है, हमारे शोल्डर इससे प्रभावित होते हैं, कंधे हमारे जो है वो प्रभावित होते हैं।
चोट लग जाती हम्म।
तो इन जगहों पर ख़ास तौर से हम वही बर्फ़ की सिकाई करें जैसा कि बताया है। और पट्टी जो कि गर्म नहीं लपेट लपेट सकते तो हम कोई ऊनी वस्त्र का इस्तेमाल कर सकते हैं, गर्म चीज़ वहाँ पर हम पहन सकते हैं। इस तरह की चीज़ें हम करने से हमें आराम मिलता है। और यदि ज़्यादा समस्या है तो बिल्कुल फिर वही वाली बात है कि हमें इमीडिएटली उसे क्या करना है, हमें एंबुलेंस को कॉल करना है और हमें हॉस्पिटल को रेफ़र कर देना है उस केस में। जैसा कि आप देख सकते हैं कि इमीडिएटली हम एंबुलेंस बुलाएंगे और एंबुलेंस के माध्यम से कई बार हमारे पास समय है तो ये देखिए आप हेल्थ वर्कर जो है साथ ही बैठा हुआ है और एक हेल्थ वर्कर जो है ऑलरेडी ट्रीटमेंट में बिजी है। तो ये कोई स्कूल का केस है, हम देख सकते हैं इसमें इमरजेंसी हैंडल करने के लिए इन्होंने किया और एक्सीडेंट और इमरजेंसी वाले हॉस्पिटल में इन्होंने इसको आगे भेजा है। और कई बार आप जहाँ भी आप प्रैक्टिकल ट्रेनिंग ले रहे हैं तो निश्चित रूप से आपको ये चीज़ें प्रैक्टिकल करके सिखाई भी गई होंगी कि या कहीं जैसे कि इस पिक्चर में यदि हम देखें तो एक स्कूल ग्रुप में ये ट्रेनिंग दी जा रही है हमारे Community Health ट्रेनिंग के माध्यम से। वहाँ के जो हेल्थ वर्कर्स हैं उनको कैसे ट्रेंड किया है, कोई किसी एक हेल्थ वर्कर को ही एक पेशेंट बनाया हुआ है तो उसको कैसे ले जाना है, कैसे उठाना है, कैसे मूवमेंट कराना है और कैसे एंबुलेंस तक उसे ले जा कर के एंबुलेंस में हमें छोड़ना है। जा सकते हैं एंबुलेंस में तो बहुत अच्छी बात है, जाना भी चाहिए। लाइफ सेविंग जो है बहुत बड़ा काम है। और इस तरह से हम अपना जो भी चोट और मोच से संबंधित चीज़ें हैं इनको हम निश्चित रूप से बेहतर तरीके से अपने आप को हम सेव कर सकते हैं, अपनी हेल्थ को हम सुरक्षित कर सकते हैं। निधि जी, और आप क्या कहना चाहेंगे?
हाँ जी सर, जैसे मोस्टली चीज़ें तो हमने कवर कर ही लिया है, फिर भी हम एक बार ये देख लेते हैं कि सबसे पहले हमें जो परिस्थिति है उसकी गंभीरता को देखना है कि स्थिति कितनी गंभीर है, मामूली चोट है या फिर केवल वहाँ पर घर्षण हुआ है, अब्रेजन जैसे हम बोलते हैं वो है, हड्डी टूटी है, मोच आया है, खिंचाव आया है, तो ये सारी चीज़ें हमें डिफ्रेंशिएट करते हुए उनको देखते हुए जो हमने लक्षण बताए हैं उनके अनुसार उसको देखते हुए हमें गंभीरता को देखते हुए पेशेंट का इलाज करना है। सबसे पहले हमें पेशेंट को आराम देना है, ऐसी हमें करना है कि उसको दर्द में राहत आए और यदि हमें लगता है कि हम इससे ज़्यादा उसमें नहीं कुछ कर सकते हैं तो प्राथमिक चिकित्सा के बाद हम उसे तुरंत चिकित्सालय के लिए रेफ़र कर दीजिए, ये आपके लिए ज़्यादा अच्छा है।
तो डॉक्टर निधि, आपने बिल्कुल ठीक बताया।
चोट लगी हो, सूजन हो या मोच हो, किसी तरह की इस तरह की प्रॉब्लम हो, तो जो हेल्थ वर्कर है उसको किस तरह से वहाँ पे काम करना चाहिए। और यदि कहीं आसपास यदि वो अपने किसी सेंटर पे बैठा हुआ है, अपने किसी ऐसी जगह पे बैठा है जहाँ पे उसके पास में फर्स्ट एड की सुविधा है, उसके पास में पट्टी है सपोज मान लीजिए, और उसके पास कॉटन है, तो वो वहाँ पर ख़ास तौर से उस जगह पर जहाँ ये चोट लगी है वहाँ इजीली अधिक से अधिक कॉटन लेकर के जहाँ जितनी आवश्यकता है उसको ध्यान रखते हुए कॉटन लेकर के और उस पट्टी को उसको, क्योंकि पट्टी बांधना भी हमने ठीक से सिखाया है, इस चीज़ को ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। तो आराम से वो उनको वहाँ पट्टी बांध करके, और बहुत ज़्यादा गंभीर चोट नहीं लगी है तो उसको आ, हल्की सी अपना जो है वॉश करके उसको ठीक से, या चोट लगी है तो इसको कॉटन और इसके माध्यम से और साफ़ कर सकते हैं। और साफ़ करने के पश्चात हम उस चोट पे भी थोड़ा सा आ, कोई इस तरह की एंटीबायोटिक क्रीम वगैरह लगा करके उसको हम इजीली पट्टी बांध करके उसको घर भेज सकते हैं। तो ये हमारी जो चीज़ हैं ये हेल्थ वर्कर्स के लिए ख़ास तौर से ध्यान रखने वाली हैं और गंभीर अवस्था में आप इमीडिएटली चिकित्सक के पास में अपने पेशेंट को रेफ़र करें, उसको बिल्कुल अपने पास ना रखें, ये आपकी जिम्मेदारी है। तो इसी के साथ ही आपने ये जाना कि चोट और मोच में किस तरह से हम मैनेजमेंट करें और किस तरह से हम फर्स्ट एड दें। निधि जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
मैं आपको इस कार्यक्रम के लिए बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ और आपका स्वागत करता हूँ। अगेन एक बार नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।